गाजर का हलवा तो हमने सर्दियों में कई बार बना के खा लिया, लेकिन क्या आपने कभी गाजर की मिठाई ट्राई की है? अगर नहीं की है तो एक बार तो ट्राई करना बनता है। इस मिठाई को अगर एक बार आपने घर में बना लिया ना तो बाहर से मिठाई लाने की बजाय आप हर बार मिठाई घर में ही बना के खाना पसंद करेंगे। तो सोच क्या रहे हैं, चलते हैं फटाफट से मिठाई को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट Video को आप सबसे पहले देख सकें।
गाजर की बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पे आपको चाहिए होगा एक लीटर दूध। गैस ऑन कर लें और दूध में एक उबाल आने के लिए छोड़ दें। तो दूध में यहाँ पे उबाल आना शुरू हो गया है। गैस का आंच मीडियम कर दें और अब आप यहाँ पे कद्दूकस किया हुआ गाजर डाल दें। यहाँ पे मैंने एक किलो गाजर लिया है। गाजर को मैंने छील के अच्छे से धो लिया था, उसके बाद मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है। गाजर को थोड़े मोटे वाले छेद से ही कद्दूकस करें। दूध के साथ गाजर को अच्छे से मिक्स कर लें। गैस का आंच मीडियम से हाई के बीच में कर दें और इसे तब तक पकने दें जब तक गाजर सारा दूध सोख ना ले। बीच बीच में एक आध बार आप इसे चलाते रहें ताकि दूध बर्तन के तले से बिल्कुल भी जले ना। जैसे जैसे ये पकता जाएगा इसका अनुपात पहले से काफ़ी कम हो जाएगा और ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। जब भी आप मिठाई बनाएं ना तो आप भारी तले के बर्तन का इस्तेमाल करें। इससे क्या होता है कि जो मिठाई का मिश्रण होता है वो बर्तन के तले से जलता नहीं है और बहुत ही आसानी से हम मिठाई को तेज़ आंच पे भी बना पाते हैं। तो ये देखिए गाजर हमारी पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो गई है और दूध भी पहले से काफ़ी पक गया है। थोड़ा सा भी इस गाजर में आपको दूध दिख रहा है तो अब आपको इस स्टेज पे डाल देना है चीनी। तो एक किलो गाजर के लिए यहाँ पे मैंने दो कप चीनी डाला है और वेट से ये 400 ग्राम चीनी है। अगर आप मीठा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप चीनी का अनुपात बढ़ा सकते हैं। जैसे ही आप चीनी को गाजर के साथ मिक्स करेंगे ना, चीनी अपना जूस छोड़ देगा और ये जो मिश्रण है ये फिर से थोड़ा सा पतला हो जाएगा। तो गैस का आंच आप मीडियम या फिर मीडियम हाई के बीच में कर दें और इसे तब तक पकाएं जब तक इसका 90% जूस सूख ना जाए। बीच-बीच में इसे चलाते भी रहिएगा। तो अब आपको इस स्टेज पे डालना है खोआ, जिसे हम मावा बोलते हैं। तो मैंने यहाँ पे पूरा आधा किलो खोआ का इस्तेमाल किया है। मावा से इस मिठाई का जो स्वाद है ना बहुत बढ़ जाता है और इस मिठाई को खाने के बाद कोई बता ही नहीं पाएगा कि इस मिठाई को आपने घर में बनाया है। तो खोआ को यहाँ पे आप अच्छे से मिक्स कर लें, गैस का आंच मीडियम कर दें और इसे अब आप तब तक पकाएं जब तक कि ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए, मतलब इसका जितना पानी है वो अच्छे से सूख ना जाए। तो मावा यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। अब आपको यहाँ पे डालना है घी। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच घी डाल रही हूँ। तो मिठाई में हम एक साथ घी ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा घी हम डाल के इसे मिक्स करते जाएंगे और पकाते जाएंगे घी के साथ। तो ये देखिए इसका जूस जो है वो अच्छे से सूख गया है। थोड़ा सा भी इसमें जूस दिख रहा है तो अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है, लेकिन इस स्टेज पे हमें डालना है घी। और जो हमने इसमें खोआ डाला था वो देखिए कितना अच्छा दानेदार दिख रहा है।
आजकल मार्केट में जो मिठाइयाँ मिलती हैं ना, उसमें बहुत मिलावट होती है, क्योंकि हमें पता ही नहीं होता है कि उन्होंने उसमें क्या डाला है, कैसे बनाया है। लेकिन जब हम घर में इसी मिठाई को बना के खाते हैं ना, तो टेस्टी तो होती है, साथ ही साथ काफ़ी हेल्दी होती है, क्योंकि हम उसमें जो भी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं हमें पता होता है कि हमने इसमें क्या-क्या डाला है। अब आपको यहाँ पे डालना है आधा कप काजू का पाउडर। तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम काजू लिया था, मिक्सी में डाल के मैंने इसे दरदरा पीस लिया है। काजू के पाउडर से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसकी जगह नारियल के बुरादे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बादाम को भी आप इसकी जगह पीस के डाल सकते हैं। मिश्रण को आपको तब तक पकाना है जब तक कि मिठाई की जमने वाली कंसिस्टेंसी ना आ जाए। जैसे जैसे मिश्रण गाढ़ा होने लगेगा आपको इसे लगातार चलाते हुए पकाना पड़ेगा। अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए भी छोड़ देंगे ना, मिश्रण बर्तन के तले से जलने लगेगा। तो अब आपको यहाँ पे डालना है आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से मिठाई में बहुत अच्छी खुशबू आती है, तो इलायची पाउडर का इस्तेमाल आप ज़रूर करें। और ये देखिए मिश्रण में जितना एक्स्ट्रा दूध था या फिर जूस था वो अच्छे से सूख गया है और जमने वाली कंसिस्टेंसी आ गई है। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस बंद कर देंगे और मिश्रण को फटाफट से एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो जिस बर्तन में आपको मिठाई को जमाना है उस बर्तन में आप पहले ही से थोड़ा सा घी लगा के उसे चिकना करके रख लें ताकि आप फटाफट से इसे ट्रांसफ़र कर सकें। मैंने यहाँ पे ट्रे का इस्तेमाल किया है मिठाई को जमाने के लिए। आप कोई भी प्लेट ले लें, थाली ले लें और डाल के इसे चारों तरफ इस प्रकार से फैला के ऊपर से बराबर कर लें। तो अब आप इसकी थोड़ी सी गार्निशिंग कर लें ताकि ये देखने में अच्छा लगे, खाने में तो स्वादिष्ट ये है ही। तो मैं यहाँ पे बादाम, पिस्ता और काजू से इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ। चाहे तो आप सिल्वर पेपर जो आता है ना, ठंडा होने के बाद सिल्वर पेपर का वर्क भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो सूखे मेवे को हम क्या करेंगे ना कि घी वाले चम्मच से थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये जो सूखे मेवे हैं जब हम मिठाई को काटें तो बाहर ना निकलें। अब आप इसे क्या करें कि दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दें या फिर आप बाहर इसे चार से पाँच घंटे के लिए रख दें अगर आपके पास समय है तो। तो बर्फ़ी के लिए मिश्रण यहाँ पे हमारा अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसे अपने मन चाहे शेप में काट लेंगे। पीसेस आप अपने हिसाब से थोड़े से छोटे या फिर बड़े रख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। और ये देखिए देखने में कितना लाजवाब लग रहा है और इसे देख के आ रहा है ना आपके मुंह में भी पानी। तो सोच क्या रहे हैं, फटाफट से बना डालिए। ठंडी का मौसम है, गाजर आसानी से अभी मिल ही रही है। और एक पीस मैं आपको निकाल के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, टूटा नहीं है। तो टेंशन ना लें, बिना ख़राब हुए परफेक्ट आपकी ये मिठाई बनके तैयार होगी। आप इस मिठाई को फ्रिज में रख के पूरे 10 से 12 दिन तक एंजॉय कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो। रेसिपी को बनाने में अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब दे सकूँ। रेसिपी को और भी ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग इस स्वाद का आनंद उठा सकें। तो मैं तो इस मिठाई को एंजॉय कर रही हूँ, रेसिपी को और भी लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग इस स्वाद का आनंद उठा सकें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।